हेलो स्टूडेंट्स, क्विज टाइम, एक मेथड मेरा, एक मेथड आपका। मेरा मेथड देखिए ये क्वेश्चन integration का है, लेकिन इससे क्या होगा कि आपको सबसे पहले तो यहाँ पे trigonometry का प्रैक्टिस होगा। क्वेश्चन इतना अच्छा है, आपको सॉल्यूशन आप देखोगे तो मज़ा आने वाला है। मज़ा इसलिए आएगा और क्वेश्चन शानदार इसलिए है क्योंकि जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो कुछ ऐसा डायरेक्ट फॉर्म नहीं बनेगा जिसको आप इजीली इंटीग्रेट कर दो। कुछ ऐसा फॉर्म बनेगा और जो फॉर्म बनेगा वो एक स्पेशल टाइप का integration ऑलरेडी गिवन होता है या फिर डायरेक्ट वो क्वेश्चन आता है, तो कुछ ऐसा ही फॉर्म बनने वाला है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, trigonometry को सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए तो sin 2x है और ये गिवन है, तो सबसे पहले integration का साइन अभी रहने देते हैं, अभी हम सिर्फ इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है sin 2x plus, अब यहाँ पे क्या अप्लाई कर दें, sin c minus sin d, कितना हो जाएगा 2 cos c plus d by 2, 4x plus 6x divided by 2 कितना हो जाएगा, डायरेक्ट 5x लिख देता हूँ, और इंटू कितना होता है sin c minus d by 2, यानी कि 4x minus 6x divided by 2 minus 2x by 2 जो कि हो जाएगा माइनस एक्स। तो यहाँ पे हमने अप्लाई किया sin c minus sin d बोला, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है आपके पास 2 cos c plus d by 2 और इंटू ये होता है sin c minus d by 2, बहुत बेसिक सा फॉर्मूला है, ठीक है। डिवाइडेड बाई यहाँ पे 1 प्लस cos 2x का आइडेंटिटी अप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपके पास 2 cos square cos square और यहाँ पे x, ठीक है ना। यहाँ पे ये कुछ भी नहीं है, इसको हटाइए सबसे पहले यहाँ से, ये आपका यहाँ से फ्रेश लिख देता हूँ मैं, ये आपका गिवन है 2 cos square x। तो यहाँ पे 1 प्लस cos 2x का आइडेंटिटी कितना होता है 2 cos square x, ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। एंड then plus आप इसमें अप्लाई कर देंगे cos c plus cos d कितना होता है 2 cos c plus d by 2, 4x plus 6x divided by कितना हो जाएगा 5x और इंटू यहाँ पे होता है cos c minus d by 2, 4x minus 6x minus 2x by 2 हो जाएगा यहाँ पे माइनस एक्स, क्योंकि हमने इसको c और इसको d मान लिया, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई हो गया cos c and then plus cos d which is equal to 2 cos c plus d by 2 और into cos c minus d by 2, याद रहना चाहिए हमें, ठीक है ना, ये फॉर्मूले। अब इसके बाद देखिए थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं, कॉमन वन लेकर जो कैंसिल होगा कैंसिल करेंगे, देखते हैं क्या बनता है। तो sin 2x का आइडेंटिटी अप्लाई कर दिए, कितना हो जाएगा 2 sin x और यहाँ पे cos x, sin minus का क्या होता है माइनस होता है, तो माइनस बाहर लगा दिया और यहाँ पे हो जाएगा 2 cos 5x और यहाँ पे क्या लिख लेंगे sin x and divided by, यहाँ पे लिखिए नीचे तो आपको दिख गया, यहाँ चलो एक स्टेप और लिख देता हूँ 2 cos square x and then plus 2 और यहाँ पे लिखेंगे cos 5x, cos minus x क्या होता है cos x ही होता है, ये तो बहुत बेसिक सा फॉर्मूला है। देखिए न्यूमरेटर में कुछ कॉमन आ रहा है क्या, बिल्कुल आ रहा है, 2 sin x common ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ बच जाएगा मेरे पास cos x minus कितना बच गया cos 5x, देखिए डिवाइडेड बाई नीचे यहाँ पे कॉमन कितना आ रहा है तो 2 cos x common आ रहा है, तो यहाँ पे हो जाएगा cos x and then plus कितना cos 5x, देखिए ठीक है। तो 2 से 2 चलो गायब कर देते हैं। अब देखिए साइन अपॉन कॉस बचा है, इसको हम लोग tan लिख लें क्या, tan x लिख देते हैं, ठीक है ना। कुछ आइडिया लगने लगा होगा आपको। यहाँ पे cos c minus cos d again apply करते हैं तो कितना होता है आपके पास -2 sine c plus d by 2, तो कितना हो जाएगा पास, यहाँ पे हो जाएगा 3x और इंटू यहाँ पे होता है sine c minus d by 2, यानी कि x minus कितना 5x by 2 minus 4 यहाँ पे हो जाएगा आपके पास 2x हो जाएगा, ठीक है ना। ये वाला पार्ट हो गया और माइनस के साथ होगा लेकिन, ठीक है ना, माइनस लगा भी देता हूँ यहाँ पे क्योंकि इसको हमने c और इसको d माना है। तो यहाँ पे कौन सा formula, cos c minus cos d, ठीक है ना, cos d which is equal to कितना होता है -2 sine c plus d by 2 और into sine c minus d by 2। देखिए एक फॉर्मूला भी लिख देता हूँ साथ में। तो यहाँ पे और नीचे आपका कितना हो जाएगा, नीचे तो आपका हो जाएगा cos c plus cos d, यही वाला कितना हो जाएगा मेरे पास 2 cos c plus d by 2, यानी कि दिस करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 3x और into cos c minus d by 2, यानी कि this minus this करेंगे तो x minus यहाँ पे -2x हो जाएगा। ये भी समझ में आ गया होगा। देखिए अब साइन माइनस थीटा माइनस होता है तो माइनस बाहर निकालिए, प्लस हो जाएगा, 2 से 2 आपका यहाँ पे गायब हो गया, यहाँ पे बच गया आपके पास tan x और इंटू यहाँ पे क्या बच गया देखिए साइन 3x और नीचे कितना बच रहा है cos 3x, इसको क्या लिखेंगे tan 3x, ठीक है। अब देखिए sine 2x upon cos 2x कितना हो जाएगा tan 2x, confuse मत करना, cos minus theta आपका cos theta ही होता है तो माइनस हटा दीजिए, cos 2x लिखा हुआ है, यहाँ से माइनस निकल के प्लस हो गया, तो मतलब बेसिक आपका ए बन गया। मैंने बोला था ना बहुत ही एक जबरदस्त क्वेश्चन बनने वाला है integration का, एक और एक तो यही था, देखिए फॉर्म में बन गया, बिल्कुल JEE advance type का क्वेश्चन है। तो अब आपको इंटीग्रेट किसको करना है, अब देखिए आपको इंटीग्रेट करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है tan 3x and then tan 2x और यहाँ पे tan x, ये अपने आप में एक क्वेश्चन गिवन होता है, ठीक है। आप कैसे करेंगे ध्यान से देखिए, तो इसमें सबसे पहले ऐसे कुछ प्रोडक्ट में tan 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 given होता है तीन पार्ट, तो 3x जो बड़ा एंगल है ना उसको लिखिए। तो क्या हम लोग 3x को 2x plus x लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल। आपको क्या चाहिए tan, तो दोनों साइड tan लगा दे क्या? बिल्कुल लगा देते हैं। यहाँ पे हम लोग tan लगा देते हैं। यहाँ पे क्या फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा tan a plus b का, कितना होता है tan a, यानी कि tan 2x plus tan x divided by 1 minus कितना tan 2x और यहाँ पे क्या लिखेंगे tan x, ठीक है ना। tan a plus b का फॉर्मूला भी साथ साथ देखता हूँ आपको, tan a plus b equal to होता है मेरे पास tan a plus कितना हो जाएगा tan b divided by 1 minus यहाँ पे लिखेंगे tan a और यहाँ पे लिखेंगे tan b। देखिए ठीक है ना, फॉर्मूला का रिवीजन होते जा रहा है। अब देखिए क्या करना है आपको, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है क्योंकि यह tan 3x equal चल रहा है, ठीक है ना। अब करने वाला क्या हूं मैं कि ये जो प्रोडक्ट वाला पार्ट है इसको इंटीग्रेट करना तो टफ है, क्या ये प्रोडक्ट वाले को अगर सेपरेट कर दे, सब अलग अलग हो जाए प्लस माइनस के साथ, तब उसको integration आसान हो जाएगा क्योंकि tan का integration तो हमें पता ही है, ठीक है, उसी लिए काम हो रहा है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, यहाँ पर हो जाएगा tan 3x and then minus यहाँ पर हो जाएगा tan 3x और यहाँ पे हो जाएगा tan 2x and then tan x which is equal to कितना लिखा हुआ है मेरे पास tan 2x and then plus कितना लिखा हुआ है tan। तो अब हम लोग क्या लिखेंगे tan 3x minus यहाँ पे लिखेंगे tan 2x and then minus tan x equal to, देखिए आपका tan 3x आ गया, यहाँ पे tan 2x आ गया, यहाँ पे tan x आ गया। क्या इसी को इंटीग्रेट करना था? तो अगर integration का साइन यहाँ लगाते हैं तो यहाँ भी लगा दीजिए ना, और यहाँ पे हम लोग dx लगा देते हैं तो इस कंप्लीट के साथ ऐसे लिखकर और यहाँ पे हम लोग dx लगा देते हैं, बस हो गया ना बात। tan का integration कितना होता है log sec x, यही होता है ना आपके पास, यानी कि log यहाँ पे लिखेंगे sec 3x, ठीक है ना, यहाँ पे लिखेंगे एंड डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा 1/3 एंड then minus 1/2 log कितना हो जाएगा sec 2x, ठीक है, एंड then minus कितना हो जाएगा मेरे पास log sec x and then plus c। यही हो गया हमारे पास। tan x के अंदर साइन अपॉन कॉस करके भी आप इसको प्रोसीड करते हो, cos x को टी लेना, उसका डेरिवेटिव निकालना, माइनस लॉग sec x या फिर लॉग sec x इसका integration होता है। तो देखिए ये हमारा आंसर आ गया। तो देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ये वाला फॉर्म अपने आप में एक अच्छा क्वेश्चन है जो कि गिवन होता है और मैक्सिमम स्टूडेंट को प्रॉब्लम भी होता है। देखिए अभी ये इंपॉर्टेंट है ना, इसको ब्रेक करना, इसको कैसे ब्रेक करें, क्योंकि प्रोडक्ट वाले पार्ट को आप नहीं कर सकते। यहाँ पे साइन होता तो आप 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड करके 2 sin A into sin B 2 cos into cos B further simplify कर सकते हो, लेकिन tan के साथ ऐसा नहीं होता है, उसके लिए आपको ये स्टेप आना जरूरी है। Thank you.